तो फ्रेंड, अगर आप अपने uco bank में saving account खुलवाने की सोच रहे हो, आपको नहीं पता कि कौन सा फॉर्म फिल करना है, कौन-कौन से डॉक्यूमेंट लगेंगे, कंप्लीट प्रोसेस क्या है, तो आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप जब भी अपने uco bank में कोई भी अपना saving account खोलो तो आपको कौन-कौन सी बातों का ध्यान रखना है, कैसे आपको एक पर्टिकुलर फॉर्म को फिल करना है, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं। वीडियो बहुत हेल्पफुल होने वाली है, इसलिए मेरे आपसे एक छोटी सी गुजारिश है, आपको अपने चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है और वीडियो को लाइक कर लेना है, क्योंकि ऐसे ही बैंक के रिगार्डिंग जितने भी हेल्पफुल कंटेंट होते हैं, जितने भी अपडेट्स होते हैं, मैं आपको अपने इस चैनल पर देता रहता हूं। तो चलिए फ्रेंड शुरू करते हैं। तो फ्रेंड, अगर आप अपने uco bank में saving account खुलवाने की सोच रहे हो तो आज की वीडियो में आपको बताऊंगा कि इसका कंप्लीट प्रोसेस क्या है, कौन-कौन से डॉक्यूमेंट लगेंगे और आपको कितने समय में आपका अकाउंट ओपन हो जाएगा। आज की वीडियो में मैं आपको प्रॉपर बताऊंगा। तो फ्रेंड, वीडियो बहुत हेल्पफुल होने वाली है, इसलिए मेरे आपसे एक छोटी सी गुजारिश है, आपको अपने चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना है और वीडियो को लाइक कर लेना है, क्योंकि बैंक के रिगार्डिंग जितने भी इशूज़ आते हैं, जितनी भी प्रॉब्लम्स आते हैं, जितने भी अपडेट्स आते हैं, मैं आपको अपने इस चैनल पर देता रहता हूँ। तो फ्रेंड, इसी बात पर वीडियो को लाइक कर लीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए फ्रेंड शुरू करते हैं। यहाँ पे सबसे ऊपर की ओर दिख रहा होगा क्या, फॉर बैंक यूज ओनली, यानी कि पूरा का पूरा आपको जो पोर्शन है यहाँ पे आपको बैंकिंग पर्पज से है, यहाँ पे आपको कुछ भी फिल नहीं करना है, ये आपको पूरा खाली छोड़ देना है, क्योंकि अकाउंट नंबर आपको अभी नहीं मिला हुआ है। जब तक आपका ओपन नहीं होगा बैंक, आपको बैंक एम्प्लॉय अकाउंट नंबर यहाँ पे लिख के देगा। अब नीचे आता है क्या फ्रेंड, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा क्या, अफिक्स पासपोर्ट साइज फोटो, आपको अपनी एक फ़ोटो यहाँ पे चिपका देनी है, अपनी भाषा में कहें एक फ़ोटो यहाँ पे लगा दीजिए फ्रेंड पासपोर्ट साइज़ की, और यहाँ पे आपको आपके साइन कर देने हैं प्रॉपर वे में। चलिए अब हम लोग आते हैं यहाँ पे पर्सनल डिटेल पर। यहाँ पे आपको सिंपली करना क्या है, नेम इन फुल, आपको यहाँ पे जो आपका नाम है वो आपको फिल कर देना। देखिए नाम कैसे फिल करना, बहुत से लोगों को नाम पता नहीं होता है भाई। अगर आप इंग्लिश में अपना नाम फिल कर रहे हो तो यहाँ पे जैसे मैं मान लीजिए कि मेरा नाम पवन है, तो मैं यहाँ पे क्या लिखूंगा, पी कैपिटल में पूरा फ्रेंड कैपिटल में लिखना है, पी ए डब्लू, हर एक स्लॉट में आपको हर एक लेटर को लिखना है अपने नाम के, मैं आपको बता रहा हूँ। हाँ, जब आप अपना सरनेम लिखो तो एक आपको यहाँ पे क्या करना है, स्लॉट छोड़ देना। एक स्लॉट छोड़ने के बाद आपको आपका सरनेम लिखना है। फ्रेंड आपको समझ में आ रहा होगा, मैं आपको प्रॉपर गाइड कर रहा हूँ। मैं यहाँ पे कोई भी इन्फॉर्मेशन फिल नहीं कर सकता हूँ, अगर मैं ऐसा करूँगा तो यूट्यूब मुझे कम्युनिटी गाइडलाइंस स्ट्राइक दे देगा। तो इसलिए फ्रेंड हम लोग गलती नहीं कर सकते, मैं आपको प्रॉपर गाइड कर रहा हूँ, आपको समझ में आ रहा होगा। यहाँ पे नीचे को रहा था क्या, फादर हस्बैंड गार्जियन नेम, तो यहाँ पे आपको आपके पिताजी का नाम लिख देना है। अगर आपके पिताजी नहीं हस्बैंड है तो हस्बैंड का नाम लिख दीजिए, अगर हस्बैंड भी नहीं है तो भाई आप किसी गार्जियन का नाम यहाँ पे मेंशन कर सकते हो। रेजिडेंशियल एड्रेस, नेक्स्ट आता है रेजिडेंशियल एड्रेस, भाई आप कहाँ रहते हो, तो यहाँ पे आपको प्रॉपर वे में अपना जो परमानेंट एड्रेस है वो फिल कर देना है। हाउस नंबर आपका होगा वो आप यहाँ पे फिल कर दीजिए, नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं। स्ट्रीट, कोई आपकी जो गली है बहुत ज़्यादा चर्चित है, मोहल्ले वाली गली, आप उसको यहाँ पे मेंशन कर सकते हो। लैंडमार्क, कोई ऐसा एरिया जो बहुत ज़्यादा पॉपुलर हो वो आप यहाँ पे फिल कर सकते हो। सेम टू सेम ऐसे ही फिल करना है सारा का सारा फ्रेंड, जैसा कि आपने यहाँ पे अपना नाम फिल किया हुआ था। आपको गलती नहीं करनी, मैं आपको बता रहा हूँ। उसके नीचे की ओर आता है क्या, विलेज सिटी, यानी गाँव आपको आपका यहाँ पे मेंशन कर देना है। डिस्ट्रिक्ट, जिला कौन सा है भाई, जिला आपको यहाँ पे मेंशन कर देना है।
स्टेट आप यहाँ पे मेंशन कर दीजिए। पिन कोड क्या है आपके एरिया के आप मेंशन कर दीजिए। हाँ, अगर आपके पास लैंडलाइन नंबर है फ्रेंड, टेलीफोन नंबर है तो आप टेलीफोन नंबर यहाँ पे मेंशन कर सकते हो। मोबाइल नंबर आपके पास है तो मोबाइल नंबर आप यहाँ पे मेंशन कर दीजिए, कोई दिक्कत नहीं फ्रेंड, जिससे कि आपका अकाउंट में आप जिसको रजिस्टर कराना चाहते हो वही मोबाइल नंबर आप यहाँ पे फिल करिए। किसी दूसरे का मोबाइल नंबर यहाँ पे मत डालिएगा। जो मोबाइल नंबर आप अपने अकाउंट में रजिस्टर कराना चाहते हो वही मोबाइल नंबर आप यहाँ पे रखिएगा। अब नीचे को आता है क्या फ्रेंड, चौथे नंबर पे आपको दिख रहा होगा मेल और फीमेल। भाई आप क्या हो, मेल हो कि फीमेल हो? तो अगर आप मेल हो तो टिक कर दीजिए, फीमेल हो तो फीमेल पर टिक कर दीजिए। डेट ऑफ बर्थ आपको फ्रेंड यहाँ पे फिल कर देनी है, जो भी आपकी डेट ऑफ बर्थ हो प्रॉपर वे में फिल कर दीजिए। कैटेगरी में आप कौन हो, जनरल हो, S C S T O B C minority जो भी हो आप यहाँ पे, अगर आप मुस्लिम हो तो माइनॉरिटी में जाओगे फ्रेंड, माइनॉरिटी पे आपको टिक कर देना है। जनरल में आते हो तो आप जनरल पे टिक करिए, S C S T O B C में आते हो तो आपको यहाँ पे जो भी है अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे टिक कर लेना है। अब आता है ऑक्यूपेशन। भाई आप करते क्या हो, मतलब कोई बिजनेस करते हो, कोई जॉब करते हो या फिर किसान हो, जो भी हो आप, आप यहाँ पे प्रॉपर वे में मेंशन कर सकते हो। K Y C document provided yes और नो। अगर आप के वाई सी करवाना चाहते हो, साथ में अपने अकाउंट के डॉक्यूमेंट लगाना चाहते हो गवर्नमेंट I D के साथ, तो यहाँ पे के वाई सी प्रोवाइडेड पे यस कर देना है, यहाँ पे इस तरीके टिक कर देना है। नॉमिनेशन रिक्वायर्ड, अगर आप नॉमिनी किसी को बनाना चाहते हो, अपने अकाउंट का नॉमिनी बनाना चाहते हो तो यस कर देना, टिक कर देना है। एटीएम के लिए रिक्वेस्ट करना चाहते हो डेबिट कार्ड के लिए तो यस कर देना है। एसएमएस अलर्ट चाहते हो, यानी कि आप चाहते हो कि मेरे मोबाइल नंबर पर बैंक के रिगार्डिंग कोई भी मैं ट्रांजैक्शन करूं या कोई भी अपडेट हो मुझे तुरंत नोटिफिकेशन आए, मैसेज आए मेरे मोबाइल पर, तो ये आपको यहाँ पे एसएमएस अलर्ट पर यस के टिक कर देना है। चलिए अब आते थोड़ा सा नीचे की ओर। Introduction name of the introducer, यहाँ पर प्रॉपर वे में आपको कुछ भी फिल नहीं करना है। क्यों? क्योंकि भाई ये पूरा का पूरा क्या है आपका ऑफिस पर्पस से मैं आपको बता रहा हूँ, क्योंकि यहाँ पे आपको कुछ भी फिल नहीं करना है, पूरा का पूरा ये आपका अकाउंट खुलने के बाद ही बैंक एम्प्लॉय फिल करता है। चलिए अब आते हैं हम लोग थोड़ा सा नीचे की ओर। नीचे की ओर आने से पहले फ्रेंड आपको यहाँ पे थोड़ा सा ये समझ लेना है। देखिए यहाँ पे आपको करना क्या है, इंट्रोड्यूसर यहाँ तक है, यहाँ तक है, यहाँ पे लिखा हुआ है साफ साफ क्या फॉर बैंक ब्रांच ओनली, इस तरीके से यहाँ लिखा है वेरीफाइंग ब्रांच ऑफिशियल, इस तरीके से यहाँ पे लिखा हुआ है। अब यहाँ पे हम लोग ये थोड़ा सा इसको चेक कर लेते हैं। Please open a saving account in name of mister, आपको यहाँ पे लिख देना है जो भी आपका नाम है, जिसके नाम पर आप अपना saving account खुलवाना चाहते हो वो नाम आप यहाँ पे फिल कर दीजिए। अगर आप किसी दूसरे के साथ ज्वाइंट करना चाहते हो अपना अकाउंट, तो फ्रेंड सेकंड नाम आप यहाँ पे लिख सकते हो। अगर आप ज्वाइंट अकाउंट खुलवाना नहीं चाहते हो तो ये पोर्शन आपको खाली छोड़ देना, दूसरा वाला केवल आपको अपना नाम यहाँ पे लिखना है। डेट यहाँ पे फिल कर दीजिए फ्रेंड, कोई दिक्कत नहीं। प्लेस एड्रेस फिल कर दीजिए और यहाँ पे अब आपको आपके सिग्नेचर करना है। क्या करना है मेरे दोस्त, सिग्नेचर आपको यहाँ पे आपके कर देना है। हाँ, अगर आप किसी के साथ ज्वाइंट खाता खुलवा रहे हो तो उसके सिग्नेचर भी यहाँ पे ले लेना है, जिसके साथ आप अपना अकाउंट खुलवा रहे हो, जिसके साथ अपना अकाउंट ज्वाइंट करना चाहते हो। और यहाँ पे प्रॉपर वे में अब नीचे की ओर फिर से आपको पूरा का पूरा पोर्शन खाली छोड़ देना है, क्योंकि यहाँ लिखा हुआ क्या वेरीफाइंग ब्रांच ऑफिशियल, पूरा का पूरा। तो फ्रेंड चलिए अब आते हैं हम लोग नेक्स्ट पेज पर।
अब देखिए ये यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल रहा होगा क्या, saving bank account opening form supplementary form for second applicant, यानी कोई दूसरा पर्सन जिसके साथ अपना खाता आप खुलवाना चाहते हो, जिसके साथ अपना खाता ज्वाइंट करना चाहते हो। अगर आप किसी के साथ अपना खाता ज्वाइंट करना चाहते हो तो उसकी डिटेल आप यहाँ पे फिल कर दीजिए, सेम टू सेम आप अपने जैसी जैसी आप वहाँ पे फिल किए हो। अगर आपको ऐसा लगता है कि नहीं मैं किसी के साथ ज्वाइंट खाता खुलवाना नहीं चाहता हूँ फ्रेंड, तो आप इस वाले पोर्शन को खाली छोड़ सकते हो, यहाँ पर आपको फिल करने की कुछ भी ज़रूरत नहीं है। चलिए हम लोग आते हैं दूसरे वाले पेज पर। तो यहाँ पे फ्रेंड हम लोग जैसे दूसरे पेज पर आएंगे तो यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल रहा होगा क्या, नॉमिनेशन। नॉमिनेशन मिल रहा होगा फ्रेंड आपको यहाँ पे प्रॉपर वे में आप देख सकते हो नॉमिनेशन अंडर सेक्शन पैंतालीस Z A banking regulation act उन्नीस सौ उनचास एंड रूल टू वन, यानी कह सकते हो कि आपको यहाँ पे प्रॉपर पढ़ लेना है। आई और वी आपको यहाँ पे अपना नाम फिल कर देना है कि भाई आप किसको अपना नॉमिनी सेलेक्ट करना चाहते हो, किसको अपना नॉमिनी बनाना चाहते हो। प्रॉपर वे में आपको उसकी डिटेल यहाँ पे फिल कर देना है। नीचे की ओर डिपॉजिट आपको अकाउंट नंबर लिख देना उसका, नॉमिनी का प्रॉपर वे में नेम लिख देना, एड्रेस लिख देना, रिलेशनशिप आपका कौन लगता है, एज कितने साल का है, डेट ऑफ बर्थ क्या है उसकी, वो आप यहाँ पे मेंशन कर सकते हो। As the nominee is minor on this date I have appointed, यानी कि अगर आपको ऐसा लगता है कि आप जिसको नॉमिनी बनाना चाहते हो भाई उसकी उम्र अभी 18 साल नहीं है, यानी कि वो माइनर में आता है, 18 साल से नीचे ही है, तो फ्रेंड आप उसकी जगह किसी दूसरे को जो गार्जियन है उसका, आपके बच्चे का, उसको आप प्रॉपर वे में यहाँ पे मेंशन कर सकते हो। और जैसे ही वो 18 का हो जाएगा तो ऑटोमेटिक नॉमिनी आपके अकाउंट का वो बन जाएगा जिसको आप बनाना चाहते हो, जिसको आपने यहाँ पे मेंशन किया हुआ है। तो यहाँ पे प्रॉपर आपको फ्रेंड ऑप्शन समझ में आ रहे होंगे। प्लेस आपको यहाँ पे एड्रेस फिल कर देना है, डेट आपको उस दिन की फिल करना है जिस दिन ये फॉर्म आप अपनी बैंक ब्रांच में सबमिट करो। सिग्नेचर या थंब एक्सप्रेशन ऑफ डिपॉजिटर्स, यानी कि आपको आपके सिग्नेचर कर देने हैं यहाँ पे, और यहाँ पे प्रॉपर वे में आपको आपके थंब ले लेना है। अगर आप मतलब कह सकते हो इलिटरेट हो, अनपढ़ हो, तो आप अपना अंगूठा भी लगा सकते हो। विटनेस देखिए आपको यहाँ पे दो विटनेस लेने पड़ेंगे, मतलब ऐसे गवाह जो चाहते हैं कि नहीं आप जिसको भी नॉमिनी बना रहे हो वो सही है, हमें उससे कोई ऐतराज़ नहीं है, तो आप ऐसे दो लोगों के सिग्नेचर यहाँ पे ले लीजिए और यहाँ पे उनका एड्रेस भी नेम के साथ ले सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। अब नॉमिनेशन रजिस्टर्ड फ्रेंड यहाँ पे आपको प्रॉपर वे में रजिस्टर्ड जिस, जिसको आपको करना है, the above mention nomination register इस सीरियल नंबर जो भी है आपको यहाँ पे दिया गया होगा, आपको बैंक देगा, यहाँ पे आपको उसकी डिटेल फिल कर देनी है सीरियल नंबर की, जो भी आपको नॉमिनेशन रजिस्टर्ड आपने किया हुआ है उसका। अगर आप नहीं करो तो कोई दिक्कत नहीं, ये बैंक एम्प्लॉय आपको खुद ब खुद करके दे देगा, आपको परेशान नहीं होना है। चलिए अब आते हैं हम लोग लास्ट पेज पर। तो फ्रेंड अब जैसे ही लास्ट पेज पर आएंगे तो आपको यहाँ पे दिख रहा होगा क्या, मोड ऑफ ऑपरेशन, यानी किस टाइप का आपका अकाउंट है। अगर आपका सिंगल अकाउंट है तो सिंगल पे आपको टिक कर देना है, अगर आपका कह सकते हैं कि जॉइंटली है तो जॉइंटली पे आप टिक कर सकते हो। पैन कार्ड अगर आपने लगाया हुआ है फ्रेंड, लगाना चाहते हो तो आप पैन कार्ड अगर आपके पास है तो आप यहाँ पे पैन नंबर को लिख दीजिए, मेंशन कर दीजिए। अगर नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं, आप इसको खाली छोड़ सकते हो। यहाँ पे एजुकेशन आपसे पूछ रहा है भाई आपकी इनकम कितनी, पहले इनकम पर हम लोग यहाँ पे बीस हज़ार है, बीस हज़ार से पचास हज़ार के बीच में है, पचास हज़ार से एक लाख के बीच में, जितनी आपकी इनकम है आप वहाँ पर मैंशन कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं फ्रेंड, इस तरीके से टिक कर सकते हो। एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या है आपकी, इंटरमीडिएट है, पोस्ट ग्रेजुएट हो, जो भी आप हो आप यहाँ पे मेंशन कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। ईमेल आईडी आपकी क्या है भाई, मेल आईडी आपको At the rate Gmail dot com वाली होती है, तो at the rate Gmail dot com वाली जो मेल आईडी है वो आपको यहाँ पे प्रॉपर वे में टिक कर देनी है, यानी लिख देनी है। आपकी जो मेल आईडी है वो आपको प्रॉपर यहाँ पे लिख देना है। के वाई सी डॉक्यूमेंट में आपको आपका आइडेंटिफिकेशन प्रूफ आपको यहाँ पे लिख देना है, जिसके आधार पर आप के वाई सी कराना चाहते हो फ्रेंड, तो यहाँ पे आप लिख दीजिए प्रॉपर वे में। एड्रेस प्रूफ आपको यहाँ पे लिख देना है, जो भी आपका एड्रेस प्रूफ है, जहाँ पे आपका रेजिडेंशियल एड्रेस है वो आपको यहाँ पे लिख देना है प्रॉपर वे में, कोई दिक्कत नहीं। के वाई सी डॉक्यूमेंट आप जो लगाना चाहते हो वो आपको लिख दीजिए यहाँ पे। भाई आधार कार्ड लगा रहे हो आप या फिर पैन कार्ड लगा रहे हो आप, जो भी लगा रहे हो वो आप यहाँ पे लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। रिक्वेस्ट फॉर एड ऑन, यानी कह सकते हो कि आप इनको भी मेंशन करना चाहते हो अपने uco bank के साथ, यानी स्टेट बैंक आप चाहते हो यस, चेकबुक चाहते हो यस, मोबाइल बैंकिंग चाहते हो यस, इंटरनेट बैंकिंग चाहते हो यस, क्रेडिट कार्ड चाहते हो तो आप टिक करिए, अगर नहीं चाहते हो तो आप नो पे टिक कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, हमें नहीं चाहिए। अब यहाँ पे प्रॉपर में फ्रेंड आता है क्या, नीचे की ओर I would like to also avail. भाई अगर आपको ऐसा लगता है कि मुझे लोन भी चाहिए तो आप यहाँ लोन के लिए भी टिक कर सकते हो कि हाँ भाई मुझे जो है हाउसिंग लोन के लिए चाहिए, व्हीकल लोन के चाहिए, कार लोन चाहिए, जो भी चाहिए आप यहाँ पे मेंशन कर सकते हो। नहीं चाहिए तो कोई दिक्कत नहीं, आप इसको खाली छोड़ सकते हो। अब थोड़ा हम लोग नीचे की ओर आते हैं, सबसे नीचे की ओर फ्रेंड, नीचे की ओर आपको देखने के लिए मिल रहा होगा क्या, डेट। डेट आपको उसी दिन की फिल करनी है जिस दिन ये फॉर्म आप अपनी बैंक ब्रांच में सबमिट करो। प्लेस आपको यहाँ पे प्रॉपर फिल कर देना है, आपका एड्रेस क्या है, यहाँ पे आपको आपके सिग्नेचर कर देने हैं, सिग्नेचर आपको कर देना है। अगर आप पढ़े लिखे हो तो सिग्नेचर करिए, अगर आप फ्रेंड अनपढ़ हो तो आप अपने अंगूठे के साइन यहाँ पे लगा सकते हो, कुछ इस तरीके से अंगूठा आप लगा सकते हो। अगर आप अब देखिए दूसरे वाले पे आपको आपके जिसके साथ आपका खाता जुड़ा हुआ है उसके सिग्नेचर आपको ले लेने हैं। अगर आपका खाता जुड़ा हुआ नहीं है, सिंगल खाता है, सेल्फ खाता है, तो ये पोर्शन आपको पूरा का पूरा खाली छोड़ देना है। तो फ्रेंड इस तरीके से आपका जो फॉर्म है वो पूरी तरीके से फिल हो सकेगा, पूरी तरीके से फिल हो चुका है आपका फॉर्म। चलिए हम डॉक्यूमेंट के बारे में बात कर लेते हैं, भाई डॉक्यूमेंट कौन-कौन से लगेंगे। तो फ्रेंड डॉक्यूमेंट में आपको कुछ नहीं लगाना है, आपको यहाँ पे एक आधार कार्ड की फोटोकॉपी लगा लेनी है और आपने जो भी डॉक्यूमेंट लगाया हुआ है, यानी केवाईसी के लिए जो भी डॉक्यूमेंट लगाया है उसकी फोटोकॉपी ले लेनी है प्रॉपर वे में इस फॉर्म को, और आपको आपके बैंक एम्प्लॉय को दे देना है और पूछ लेना उससे कि सर बताइए मेरा फॉर्म सही भरा है कि नहीं भरा है। और यहाँ पे आप एक बार डॉक्यूमेंट देख लीजिए कि किसी प्रकार से कोई डॉक्यूमेंट में इशू तो नहीं है, क्योंकि भाई हर एक बैंक ब्रांच थोड़ा अलग तरीके से काम करता है, तो अलग तरीके से हो सकता है कि आपसे डॉक्यूमेंट मांग सके, लेकिन जो बेसिक डॉक्यूमेंट होते हैं वो मैं आपको बता दिया हूँ। तो फ्रेंड मैं आशा करता हूँ कि आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक कर लीजिए, क्योंकि ऐसे ही हेल्पफुल कंटेंट मैं आप सभी के साथ शेयर करता रहता हूँ। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए ख्याल रखिए अपना, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। Thank you so much.